वो और से वापस आने के पाद पैसा और पावर पाने के रिए हमारा मेन क्यारेक्टर सिटी की इंफ्लूएंशल औरतों को मैनुपलेट करता है इन्हें इस तरीके से बरबात करके क्या वो बड़ाद में बन पाएगा या हम आज के हमारे मुवी बेलमी 2012 की एक रोमेंटिक ड्रामा में देखेंगे अगर आपको वीड़ाच लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा तब बिना किसी दरीके एक्स्पलिशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन ग्यारेक्टर जरूज को देख सकते है वो भी अभी जेल से वापस आया क्योंकि उसने रॉपरी की थी अब सिटी में उसके पास बहुत कम पैसे है वो भूका था और बाहर से लोगों की पार्टी देख रहा था वो एक्चॉल में रॉबर नहीं है पहले सोलजर हुआ करता था पर पैसो की कमी की वज़े से उसे वो काम करना पड़ा था उसे बहुत जादा भूक लगी थी तो अच्छे कवड़े पहन कर वो पार्टी में खुश जाता है पार्टी में उसने गलड़की को देखा जिसका नाम था रेचल रेचल को जोज पसन आया था वो जब उसके पीचे बीचे जा रहा था तो भी उसे चार्ल्स दी जाता है चार्ल्स जोज का वार का फ्रेंड था पैरिस में चार्ल्स एक निउस्वेपर का एडिटर है वो बहुत ही रीच हो चुका था वो जोज को देखकर पहचान लेता है जोज की हारत देखकर उसने कहा कि हाब और कोई भी सक्सेस्फुल हो सकता है जोज कहता है कि मेरे पास अच्छा जॉब नहीं है अच्छे पैसे नहीं मिल पाते है चार्स ने कहा कि कल मेरे घर आना मेरी वाइब से मिलना हम अच्छे से डिनर करेंगे जोज के पास अच्छे कपड़ों के लिए भी पैसे नहीं थे तो चार्स ने उसे पैसे दिया इसके बाद वो फिर से रेचल सी मिला वारे दोनों इंटिमेट हो जाते है अगली शाम जॉज डिनर के लिए आता है वहाँ पर वो चार्स की वाइफ मैडलीन से मिला इनकी यहाँ पर मैडलीन की और भी फ्रेंड्स आई थी इसमें एक का नाम था क्लोटिल डा क्लोटिल गा हजबन हमेशा घर से दूर रहता है और वहाँ पर अकेला था तो मुझे होरिफाइंग लगती थी यह सुनकर क्लोटिल गहती है वहाँ पर तो बहुत सारी ब्यूटिफुल सी लड़की आओंगे जॉज ने कहा कि मुझे उनमें इंट्रेस्ट नहीं था मुझे हमेशा घर की याद आती रहती थी इनमें वार के वा पास जॉब नहीं है मैडलीन को पता था उसे एक आईडा आया कि अपने वार की स्टोरी जॉज लिख सकता है यह अगर वो पेपर में दे तो उसे एक अच्छा जॉब मिल जाएगा यह आईडा पहले तो उसके हजबन चार्स को अच्छा नहीं लगता पर मैडलीन जॉज को को अच्छा आर्टिकल लिखने में हेल्प करने वाली थी अगली धिन जॉज और मैडलीन यह दोनों मिलकर आर्टिकल लिख रहे थे जॉज को लगा शायद मैडलीन इसमें इंट्रेस्टेड है उससे देखकर हो हसने मैडलीन ने कहा कि हम दोनों की बीच में कभी भी कुछ भी नहीं होगा क्या तुम्हें बास समझ सकते हो जोज ने कहा कि मैं समझ सकता हूं मैडली गयती है तो फिर हम दोनों अच्छे फ्रेंट बन सकते हैं मैडली ने जोज को सजिस्ट किया कि अगर वो किसी टाइप के रिलेशन्शिप चाहता है तो क्लॉट्यल के पास जाए वह क अपना आर्टिकल लेकर निउस्पेपर में जाता है वरजिनी का हस्बंड जिसका नाम था मॉंस्योर का हेड था इसने जोज का आर्टिकल पढ़ा उसे हायर कर लेता है अब जोज बहुत ही खुश था वो फिर क्लॉट्यल के पास आया क्लॉट्यल की एक छोटी सी बेटी थ उसे भी जोज बहुत पसंद आया था यह दोनों खेलने लग गए तो क्लॉट्यल को बहुत अच्छा लगता है वो भी इनके साथ खेलने लग गई थी बात में क्लॉट्यल ने जोज से पूछा कि तुम चाहती क्या हो जोज कहता है कि मैं तुम्हारे साथ अकिले में टाइम करना चाहता हूँ लोट्यल कहती कि हम कल मिलते हैं जोज आता था कि वो आज ही उससे मिलें लोट्यल को बात अच्छी लगी उसके पास आई तो जढ़ा नर्वस थी और दोनों इंटिमेट होने लग तब ही वो डर जाती है लोट्यल ने कहा कि मेरा इस तरीके से तुमारे प पेकरने वाली थी जो जोज को बात सही लगती है और इन दोनों का अफेर स्टार्ट हो गया था लोटिल ने जोज से कहा कि कभी भी मुझे पर चीट मत करना उसे बात अच्छी नहीं लगती है एक राद इस दोनों पार्टी करने के लिए यहाँ पर रेचल ने जोज को फिर से देखा जोज उसे कंपलीटली इगनोर कर देता है रेचल को इस बात पर गुसा आ गया लोटिल जोज के पास थी उनके पास आकर वो सब कुछ बता देती है इस जोज और उसमें अफेर था इस बात से क्लोटिल बहुत जादा गुसा आओके और वहाँ से जाने लगे जोज क कहा कि तुम्हें मुझे सिर्फ थोड़ी सी रिस्पेक्ट देनी थी और इसा कुछ भी नहीं होता लोटिल के साथ ब्रेक अप के बाद जोज जरा डिस्टरब हो गया था तो इस वाज़े से आर्टिकल लिखने में उसे मैडलीन ही हेल्प करती थी उसकी कोवरकर से भी उसने पैसे लिए थे उसकी हालत देखकर चार्स कहता है तुम्हें मैंने आर्टिकल लिखने के लिए हायर किया था हर बार तुम्हें लड़किया हेल्प नहीं करेंगे जॉज इस बात से हर्ट हो जाता है और गुसे-गुसे में आर्टिकल लिखने लग क्या आर्टिकल लिखकर चाल्स को दिखाता है तो चाल्स ने कहा इससे अच्छा तो काम करने वाले लड़के लिखते हैं उसका बहुत मज़ा गुडाता है डारेक्ली पेपर के हेड मॉनसर के पास हो गया यह आर्टिकल उससे दिखाया और इस वजह से जॉज को फायर कर देते हैं चाल्स के जाने के बाद उसके फ्रेंड उसका मज़ाग उड़ा रहे थे मैडलिंग के साथ अफेर चल रहा है मैडलिंग के बारे में इस तरीके से बात सुनना जोज को अच्छा नहीं लगता उस आदमी को डाट देता है कुछ भी करकर जोज अपना जोग पाना चाता था वो भरजीनी को जानत है सब लोग के देखते ही रहे गए थे एक दिन सारी फ्रेंड्स की पार्टी चल रही थी इसमें क्लोटिल मैडलीन वर्जीनी और जॉर्ज भी था वर्जीनी के एक बहुत ही ब्यूटिफुल सी बेटी थे जो वाइलिन प्लेए खर रही थी अचानक से मैडलीन के हजबन को बहुत जादा खासी आने लग गई उसकी बीमारी बहुत ही बढ़ चुकी थी उसके पास जीने के लिए बहुत ही कम टाइम था पार्टी में जॉर्ज क्लोटिल के साथ निजदी क्या बढ़ाता है यह दोनों फिर इंटिमेट हो गए मैडलीन के हजबन की हालत और भी जोज मैडलीन से कहता है कि मैं तुमसे एक बात पूछना चाहता हूँ तुम्हें जो लगे वो ठीक है अ아 instruments हो के लिए क्यों शादी करने वाला है राटेल भी समझ सकती है कि जॉर्ज को कभी ना कभी तो शादी करने ही पड़ेगी अगर वो मैडलीन के साथ शादी करता है तो सेफ रहेगा बेचारी के सुनकर हार्ट ब्रेक हो गया था इसके बाद मैडलीन और जॉर्ज ने शादी कर ली अदेजी थी इन अच्छे आर्टिकल के वज़े से जॉर्ज का प्रोमोशन भी होने लग गया एक दिन जॉर्ज जब घर बर आया तो मैडलीन से मिलने के लिए वाट रग आया हुआ था वाट रग के जाने के बाद जॉर्ज जब पूछता है तो मैडलीन ने कहा कि वो मेरे में एक्सपोस कर दिया तो गवर्मेंट गिर जाएगी मैडलीन एजब सुनकर गवर्मेंट के खिलाफ आर्टिकल लिखने में लग गई थी जॉर्ज एक दिन उसके पास आने की कुशिश करता है और मैडलीन उसे रिस्वांस नहीं देती क्योंकि आज वाट रैक आने वाला कि इन सब चीजों से वह बहुत ही अपसेट हो गया था एक दिन पार्टी में जॉर्ज फिर से क्लोटिल से मेला दोनों ने एक दूसरे को मिस किया था वह फिर से अफेर अपना स्टार्ट कर देते हैं पार्टी से दूर जाकर नियूजपे परेर और एक आदमी की मीटिंग चल रही थी यहाँ पर जॉर्ज भी बोश गया मॉंसर कहता है कि मैं बहुत ही पावरफूल हूं मेरे सिर्फ वर्ट से मैं बुरी सरकार गिरा सकता हूं जॉर्ज ने कहा पर यह वर्ट तुमने नहीं लिखे इसे मॉंसर को बुरा लगा और ऑप ऑन्नी की बार में जानते हो तुम जिस घर में रह रहे हो ये वाट ड्रेक्ट ने तुमें दिया है मॉंसियोर के इस बात से जॉज और भी ज़ादा हर्ट हो किया वो फिर डिसाइड कर लेता है कि वो मॉंसियोर की वाइफ के साथ ही अफेर करेगा उसने वरजिनी को माइंड चेंज कर लेती है उसके पास आके ये दोनों इंटिमेट हो गया और इनका अफेर स्टार्ट हो गया था एक दिन डिनर टेवल पर हम क्लोटिल्डा मैडलीन और वरजिनी को साथ में देख सकते है जॉज इन तीनों को देखकर स्माइल कर रहा था स्लोली स्लोली वरजिनी पूरी तरीके से जॉज की प्यार में पढ़ गई थी एक दिन अजाने से वाटरेक की डेथ हो जाती है वाटरेक के लॉयर ने मैडलीन और जॉज को बुला लिया वो उनसे कहता है कि वाटरेक ने अपने 1.2 मिलिया ये मैडलीन के नाम पर कर दिया है ये बात ज़रा अजीब है क्योंकि लोग मैडलीन और वाटरेक की बीच में क्या रिलेशनशिप थी है इसके बारे में सवाल पूछ सकते है जॉज को भी इसका बुरा लगा था वो गहता है कि मैं पैसे कैसे एकसे एकसेप्ट कर सकता हूँ वरो लाल ची है तो गहता है कि हमें एकसेप्ट कर लेने चाहिए वो वाटरेक के बारे में बहुत गलत चीज़े बोल रहा था तो मैडलीन रोने लग गए वो गहती कि प्लीज उसके बारे में कुछ बोलो मत जॉज ने कहा कि मुझे सच बता कि तुम्हारा था क्या मैरले ने कहा कि मैं उसे प्यार करती थी उसने हमेशा उसे सपोर्ट किया था जॉज आज जरा अपसेट था तो वरजिनी से नहीं मिलना चाता था और उसे कहती है मेरे पास एक बात है जो तुम्हारे लिए बहुत ही इंपोर्टन हो सकती है उसने कहा कि हमारी न्यू गवर्मेंट वार पर जाने वाली है ये एकी चीज थी जो लोग चाते थी कि गवर्मेंट ना करे प्रिवेस गवर्मेंट वार पर जाने वाली थी उसी वज़े से उगर गई थी वर्जिनी ने कहा कि मेरे हजबन और इस गवर्मेंट ने मिलकर यह सो प्लान किया था इससे मेरे हजबन को 70 मिलियन डॉलर्स का फाइदा होका जॉज इस बात से गुस्सा हो जाता है उसे फसाय कहा है उगसे में वरजिनी को घर से बाहर निकाल देता है क्याता है कि मुझे तुमसे घीन आती है वो जब घर पर है तो मैडलीन, मौनसिय और उनका एक फ्रेंड इतिनों मिलकर सेलिबरेट कर रहे थे मैडलीन को भी इस सारे ब्लैन के बारे में पता था जॉज बहुत जादा गुस्सा था उसे भी थोड़ी सी ओपर्चुनिटी देने वाले थे और उसे सारे पैसे चाहिए थे वो विस्से में एक घिलास मौनसियोर को मार कर फेकता है मौनसियर वहाँ से चला गया जॉज ने मैडलीन से कहा कि तुम्हें सब कुछ पता था तुमने ऐसा किया क्यों मैडलीन यह थी कि मुझे तुम्हारे अफेर के बारे में पता है लोटिल और वरजी ने दोनों के साथ तुम्हारा अफेर जल रहा था राद में सेलिबरेशन के लिए पार्टी चल रही थी है यहाँ और मैडलीन भी गए जॉज इन्वाइटेड नहीं था फिर भी वहाँ वर वो पहुच जाता है अब मैडलीन को हम मौनसियोर के पार्टनर के साथ देख सकता है पार्टी में क् क्या था उसे क्लॉटेल के साथ ही रहना चाहिए क्लॉटेल ने कहा कि जब तुम कुछ भी नहीं थे फिर भी में तुमसे प्यार करती थी और आज भी करती हूं यह दोनों फिर पार्टी में एक साथ वापस आए मौनसियोर अपने बेटी सुजान को नीचे लेकर आता हर साथ जो भी हुआ इस सब का बदला लेगा एक दिन मैडलीन जब किसी और के साथ थी तो जोज पुलिस को लेकर आता है मैडलीन के उपर एडरलरी का चार्ज लगा अब डिवास में जोज को कोई भी प्रॉल्लम ने आएगा और मैडलीन के आधे पैसे भी उसके हो जाएंग मौंसिर ने डिसाड क्या कि सुजैन और जोज क्यों शादी कर देगा वैसी भी जोज अब पावर्फुल बन ही चुका था उसके डॉर्टर के लिए सही रहीगा वजिने को जब इसके बारे में पता चला तो बहुत जादा डिस्टरब हो गे कहती कि ऐसा कभी भी हो नहीं सक मौंसिर ने कहा कि यहीं चीज हो कि यह सब कुछ तुमारे वजह से हुआ यह अगर तुम जॉज के प्यार में नहीं होती तो सुजैन भी उसके प्यार में नहीं पढ़ती है। देना पर जो आज विल्यू करता है कि कोई भी नेक्स लाइफ होती नहीं यह की लाइफ है और इसी लाइफ को एंजॉय करना चाहता था वो पैसे और पावर पाने के लिए कुछ भी कर सकता था तो इस वज़े से क्लोटिल को छोड़ कर सुजैन के साथ वो शादी कर लेता इस सब्सक्राइब और आपने आपका खैल रखिया है